नगर निगम चुनाव के परिणाम आने में अब महज चंद घंटे ही बाकी हैं। ऐसे में हर कोई ये जानना चाहता है कि आखिरकार निगम चुनाव के इस संग्राम में कौन बाजी मार रहा है। तो वहीं सियासत के समीकरण आमजन भी आसानी से समझ सके, इसी को लेकर MP News ने ली पॉलिटिकल एक्सपर्ट की राय। देखिए MP News की ये खास रिपोर्ट। निगम चुनाव के परिणाम आने में अब महज चंद घंटे बाकी, हर कोई जानना चाहता है सियासी संग्राम में कौन मार रहा बाजी। चुनाव के परिणाम से पहले पॉलिटिकल एक्सपर्ट ने रखी अपनी राय। मतगणना की है तैयारी, जानिए कौन पड़ रहा किस पर भारी। लंबे वक्त के बाद सियासत के गढ़ इंदौर में नगर निगम चुनाव का मुकाबला बड़ा ही दिलचस्प और रोचक होता हुआ दिखाई दे रहा है, जहां बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही दलों के बीच कड़ी टक्कर भी देखने को मिल रही है। तो वहीं प्रदेश के सबसे स्वच्छ और सुंदर शहर में हर कोई यही जानना चाहता है कि आखिरकार नगर निगम चुनाव के महासंग्राम में कौन सा दल बाजी मार रहा है। ऐसे में MP News की टीम पहुंची पॉलिटिकल एक्सपर्ट और वरिष्ठ पत्रकार दैनिक दोपहर के संपादक नवनीत शुक्ला के पास, जहां नवनीत शुक्ला ने अपने अनुभव और जमीनी सर्वे में टटोली शहर की नब्ज, और नब्ज टटोलने के बाद MP News के साथ साझा करते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा, जरा आप खुद ही सुनिए।
तो 20 साल के बाद हर वार्ड में कांग्रेस कहीं ना कहीं ताकतवर स्थिति में खड़ी दिख रही है। और ये चुनाव पूरी तरह से भाजपा भी मान रही कि उलझ गया है चुनाव। क्यों उलझ गया, उसके दो तीन कारण हो रहे हैं। पहला कारण तो उसका सबसे पहले ये हो रहा है कि पार्टी को ये लग रहा है कि हम किसी को भी उतार देंगे तो वो जीत जाएगा। अब किसी को उतारने में आप इतना अननोन चेहरा ले आए जो कार्यकर्ता तक भी उसके टच में नहीं है। तो जब भी आप अननोन चेहरा उतारोगे तो पार्टी के कार्यकर्ता का जो उसका उत्साह रहता है वो ख़त्म हो जाता है, और पार्टी का कार्यकर्ता जब उत्साह से पीछे खसकता है तो चुप हो जाता है। फिर ये चुनाव पूरी तरह से इसी प्रकार का हो गया है। अब इसके अंदर दो चीज़ें हो रही हैं। आपको याद होगा पहला चुनाव हम कैलाश विजयवर्गीय कार्यकाल का लड़े हैं, ऐतिहासिक वोट से कैलाश विजयवर्गीय जीते थे, पौने दो लाख वोट से जीते थे, और लोग मतलब लोकप्रियता इतनी थी कि कई पार्षद उनके हवा के साथ जीत के आ गए। कांग्रेस उस समय मजबूत थी, उसके बाद भी कांग्रेस के बहुत सारे दिग्गज पार्षद रह गए, शायद उस समय पच्चीस तीस ही जीत पाए थे राम राम करके बड़े दिग्गज पार्षद। पर पाँच साल के कार्यकाल के बाद में बहुत सारे काम कैलाश विजयवर्गीय ने किए। कैलाश विजयवर्गीय ने इंदौर का एक विकास का मॉडल भी दिया। पर उन सब के बाद भी जब अगले चुनाव में आपने उमा शशि शर्मा को उतारा तो उमा शशि शर्मा नोन चेहरा नहीं थी भाजपा कार्यकर्ताओं में, और उनका कोई व्यक्तिगत प्रभाव नहीं था। तो उमा शशि शर्मा के लड़ने में क्या हुआ कि कैलाश विजयवर्गीय की पूरी टीम लग गई, सबसे ताकतवर टीम कहलाती थी, दो नंबर पाँच नंबर से एक नंबर सब जगह से कार लोग भिड़ गए। इसके बाद भी नौ हज़ार वोट से राम राम करके जीत पाई थी उमा शशि शर्मा।
तीसरे चुनाव में आपने फिर इसके तुरंत बाद में जब चौथ तीसरा चुनाव हुआ तो आपने मोदी जी को मैदान में उतारा, तो वो पार्टी का चेहरा थे, संगठन का चेहरा थे, जमीन का चेहरा नहीं थे वो। लोकप्रियता का मापदंड उनका भी बहुत बेहतर नहीं था। तो क्या हुआ, चुनाव घट के आप तीन हज़ार पे आ गए, सामने पंकज संघवी जैसा ताकतवर उम्मीदवार था। पर चौथे चुनाव में आपने जब लहर भी थी भाजपा के, चौथे चुनाव में आपने जब उमा अपने मालिनी गौड़ को उतारा तो पौने तीन लाख वोट पे पहुंच गए आप। सामने ऐसा भी नहीं था, सामने अर्चना जायसवाल थी, साढ़े तीन लाख वोट विपरीत परिस्थिति में कांग्रेस को उनको मिले पांच विधानसभा में। पर इस चुनाव में ये पहला चुनाव है जिसमें भाजपा के पार्षद जो हैं वो खुद मान रहे थे कि मेयर ऐसा उम्मीदवार चयन हो गया है जो आपको एक वोट ही नहीं दिला सकता कहीं पे भी, जो भाजपा का मूल वोट है वही मिलेगा। तो भाजपा का जो पहली बार चुनाव कार्यकर्ता मैदान में उतार दिया आपने, वो खुद को बचाने में लग गया, वो महापौर को बचाने में नहीं लगा, वो खुद को बचाने लग गया कि उसको लग गया कि ये चेहरा नहीं है, मैं तो भाजपा के वोट ले लूँ मेरे लिए। तो उन्होंने सबने अपना कैंपेन शुरू कर दिया। और जो स्थापित नेता थे भाजपा के बड़े बड़े, वो ऐसे मोर्चों पे उलझ गए बड़े बड़े दिग्गज कि वो खुद के लिए लड़ाई लड़ने में उनके लिए पसीना छूट रहा है कि यार अपन जीतेंगे नहीं जीतेंगे। तो एक तो पूरा एनालिसिस जो है ये इस प्रकार का हो गया
तो सुना आपने चुनावी संग्राम के बीच शहर की नब्ज टटोलने और अपने अनुभव के आधार पर पूरे चुनावी संग्राम का विश्लेषण करने वाले वरिष्ठ पत्रकार नवनीत शुक्ला को। साथ ही नवनीत शुक्ला ने सीटों के आंकड़ों को लेकर क्या कुछ कहा, ये भी आप खुद ही सुनिए।
कि मैं जो आंकड़े हैं, अगर अपने आंकड़ों की बात करते हैं तो अपन अगर मैं बहुत विपरीत परिस्थिति में भी बात करूं अगर, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर पूरे पचहत्तर जो पार्षद हैं कांग्रेस के वो सब हार गए तो भी संजय शुक्ला के लिए बहुमत की स्थिति में हल्की फुल्की बनी रहेगी। क्यों बनी रहेगी, उसके दो तीन कारण हैं। एक तो आप यूँ मोड़, अगर अपन यूँ जोड़ लेते हैं तो अगर सारा आन इन एवरेज निकालेंगे तो भी मैं समझता हूँ साढ़े पाँच लाख से ऊपर वोट संजय शुक्ला को मिल रहे हैं। जब मिल रहे हैं तो किसी के लिए भी जीत का आधार तय कर देंगे मुस्लिम वोट जो है। और इस चुनाव में एक सबसे बड़ी बात हुई है बात कि ब्राह्मण, मुस्लिम, यादव और हरिजन, इन जातियों में एक बड़ा ज़बरदस्त इंटरनल पैक्ट हो गया था और ये सब पूरी तरह से कांग्रेस के साथ आ गए। हरिजन इसलिए आ गए कि एक तो उन्होंने आश्वासन दिया था कि भैया जो स्वच्छता का आपको कोई सम्मान नहीं मिला है, सवेरे पाँच बजे से लोग झाड़ू लगा के दबाव, वेतन भी समय पे नहीं मिल रहा, लोग परेशान है उसके अंदर, तो हरिजन समाज उस पर चला गया पूरा का पूरा। तो एक बहुत बड़ा, चूँकि वैसे भी कांग्रेस का वोट बैंक था वो चला गया। यादव समाज संजय शुक्ला को लेकर सद्भावना थी उसमें आ गया। ब्राह्मण समाज का साठ परसेंट से ज़्यादा वोट मिला है संजय शुक्ला को। पर इन सब के बावजूद तो कोई चमत्कार हो जाए, जैसा कहा जाता है, लोग जो कह रहे हैं कि भैया बहुत चमत्कार होते रहते हैं शहर में, तो कोई चमत्कार हो जाए तो बात अलग है। नहीं तो मैं आज की तारीख में भी ये मान रहा हूँ कि आम आदमी के लिए तो चेहरा संजय शुक्ला है, जो ये मान रहा है कि संजय शुक्ला इन चुनाव में तो व्यवहार में और उसके समीकरण में हर स्थिति में वो आज की तारीख पे पुष्यमित्र भार्गव पर भारी है। देखिए, किसी भी पार्टी के लिए उसके कार्यकर्ता की सत्ता में जो भी पार्टी और उसके कार्यकर्ता की चुप्पी जो है ना वो बहुत घातक होती है।
क्यों होती है? क्योंकि पार्टी का कार्यकर्ता पहली बार ये महसूस कर रहा है कि ऐसा निर्णय लिया जिसमें हमारी कोई भागीदारी नहीं है, और वो पूरी तरह से चुप हो चुका है, इतना खामोश हो चुका है वो कि वो कुछ भी करने को तैयार नहीं है। सेकंड और थर्ड लाइन का किसी कार्यकर्ता ने ईमानदारी से न तो पर्चियाँ बांटी है शहर में, न वो वोट मांगने गया है, वो खुद अपना वोट डाल के आ गया है, केवल इसलिए कि कोई पूछे तो बता दूँ कि हाँ मैं यहाँ वोट डाल के आया हूँ, बाकी कोई वोट डालने के लिए किसी ने ईमानदार प्रयास नहीं किया। आप उसका एक यूँ भी समझ लीजिए
इसके साथ ही शहर में हुए कम मतदान को लेकर वरिष्ठ पत्रकार नवनीत शुक्ला ने अपनी राय रखते हुए क्या कुछ कहा, जरा आप खुद ही सुनिए।
कि जो दो नंबर क्षेत्र सत्तर परसेंट तक वोट के लिए जाता था वो अट्ठावन परसेंट पे राम राम करके आया, कुछ वार्डों में तो छप्पन परसेंट पे आ गया। ये कौन से वार्ड हैं जहाँ भाजपा ऐतिहासिक मतों से जीतती रही छः छः आठ आठ हज़ार की लीड से? तो क्या मतलब हुआ, क्या पार्षद का उम्मीदवार कमज़ोर दिया आपने, इसलिए लोगों ने रुझान नहीं लिया? तो ये जो कमिट वोट है अब केवल वही डला है। तो अगर एक लाख वोट भी एक नंबर क्षेत्र में कम डल गया है दो नंबर क्षेत्र में, तो ये कई समीकरणों का दावा बता रहा है आपको। एक रात में वोट पलटने का हुनर भी दो नंबर में ही है ना, तो एक रात में वोट पलटने का हुनर भी अगर हो गया होगा तो भी कई समीकरण बदल सकते हैं। पर मुझे ऐसा लगता है कि इस बार के भाजपा के प्रति आज भी कोई नाराज़गी नहीं है लोगों की, क्योंकि बीस साल में इस शहर को एक विकास का मॉडल जो मिला है, ये शहर आज जितना भी सुंदर और अच्छा बना है उसका श्रेय भाजपा को है। पर भाजपा के वो तमाम नेता जिनके चेहरे पर अहंकार दिखने लगा, जिन पार्षदों के चेहरे पर अहंकार दिखने लगा, जो संगठन के बैठे नेताओं के चेहरों पर अहंकार दिखने लगा, अगर यहाँ चुनाव भाजपा हार रही है तो उसका श्रेय कल उन तमाम नेताओं को है जिन्होंने अपने कार्यकर्ताओं का सम्मान बंद कर दिया, जिन्होंने कार्यकर्ताओं की पूछ परख बंद कर दी और उनके चेहरे पे एक इतना गुस्से का और हाव भाव दिखने लगा लोगों को कि लोगों को लगता है कि ऐसा नहीं कि जिसको मारने जा रहे हैं उससे आगे निकल जाए दौड़ते दौड़ते ये लोग, ये स्थिति हो गई है उनकी। तो अगर जब तक हमने वो कार्य कर, भाई हमने तो नेताओं को वो देखा, किसी का हाथ पकड़ लेते, किसी को दोस्त बना ले, किसी कंधे पे हाथ रख देते, हमें वही भाजपा के नेता आज की तारीख में उन तमाम कार्यकर्ताओं को चाहिए जिनके लिए वो समर्पित भाव से होते थे। अब आज की तारीख में इतनी कार्यकर्ताओं नेताओं के बीच की दूरी हो गई, कोई किसी से मिलता ही नहीं, और उसका परिणाम आप इस चुनाव में देखोगे।
कुल मिलाकर देखा जाए तो लंबे वक्त के बाद सियासत के गढ़ इंदौर में नगर निगम चुनाव का मुकाबला बड़ा ही दिलचस्प और रोचक होता हुआ दिखाई दे रहा है, जहां बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही दलों के बीच कड़ी टक्कर भी देखने को मिल रही है। Bureau report, MP news, Indore.